करने वाले हैं ये आप देख सकते हैं प्रधान मंत्री वहाँ पर पहुंच चुके हैं ये द्रिश्य हम आपको दिखा रहे हैं प्रगती मैदान और देश की प्रगती का द्योतक भी प्रगती मैदान है और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली के प्रगती मैदान का भी वहाँ पर इसको भी दूबारा बनाया जा रहा है और कुछ हिस्सा इसका बनकर तयार हो चुका है ये अपने आप में एक उधारण है दिल्ली का प्रगती मैदान की किस तरह से जो आधुनिक इंफ्राइस्ट्रक्चर है उसको तयार किया जा रहा देश के अंदर प्रधान मैदान के दो हॉल भी प्रधानमंत्री यहां पर राष्ट्र को समर्पित करेंगे तो काफी महतुपून प्रधानमंत्री का ये कारिक्रम है स्वतंत्रता दीवस के दिन प्रधानमंत्री ने घोशना की थी पी-म गतिशक्ती की और आज ये मूर्त रूप लेने जा रहा है प प्रधानमंत्री गतिशक्ती कारिक्रम का लक्ष प्रमुक धाचागत पर यूजनाओं के लिए समग्र आयूजनों को संस्तागत रूप देते हुए समस्याओं का समाधान करना है तो आप ये इस वक्त देख सकते हैं प्रधानमंत्री वहाँ पर जो प्रगति मैदान का इला पूरा देश जानता है कि यहाँ पर विभिन्न तरह की प्रदर्शनी लगते रहती हैं और खासकर व्यापार को बढ़ाने में काफी कारगर ये सिद्ध हुआ है प्रगती मैदान और पूरे प्रगती मैदान को अब दुबारा बनाया जा रहा है कुछ हिस्सा इसका बन कर तयार हो गया है और कई सारे हिस्सों में अभी काम चल रहा है इस वक्त आप ये देख सकते हैं कि प्रधान मंत्री को प्रगती मैदान में जो वहाँ पर कारिय चल रहा है वो कहां तक पहुंचा है कौन सा कारिय पूरा हो गया है कौन सा कारिय अभी पूरा करना है उसके बारे में प्रधान मंत्री को वहाँ पर जानकारी दी जा रही है और इसके बाद प्रधान मंत्री PM गती शक्ती की वहाँ पर शुरूआत करेंगे देश के धाचागत पर योजनाओं को कि से गति दी जाए शक्ति शाली बनाया जाए उसके लिए PM गति शक्ति को प्रधान मंत्री शुरू करेंगे और स्वतंतरता दिवस के दिन प्रधान मंत्री के और से PM गति शक्ति की घोशना की गई थी जो आज मूर्त रूप वहाँ पर लेने जा रही है और यह आप देख सकते हैं कि प्रधान मंत्री को वहाँ पर दिखाया जा रहा है यह आप देख सकते हैं दिल्ली का प्रधान मंत्री को पूरी जानकारी दी जा रही है कि किस तरह से वहाँ पर टनल्स बनाई जा रही है विभिन सडकों के लिए और पूरे प्रगती मैदान को किस तरह से तयार किया जा रहा है काफी बड़ा इलाका ये है और पूरो में दिल्ली में ये प्रगती मैदान यहाँ पर कई तरह के जो ब्यापारिक मेले हैं वो मेले यहाँ पर लगते थे और उसके बाद इसके पुनर निर्मान का फैसला किया गया और बहुत बड़ा धाचागत बहुत बड़ी धाचागत परियोजना इसको कहा जा सकता है क्योंकि बहुत बड़े इलाके में ये प्रगती मैदान फैला हुआ है और इसको बिल्कुल आधुनिक तोर तरीके से इसको तयार किया जा रहा है खुछ इससा इसका बनकर तयार हो गया है जिसमें से दो हॉल आज प्रधान मंतरी राष्ट को समर्पित करेंगे और अगर पी-म गतिशक्ती की हम बात करें तो जैसा कि हम आपको लगातार बता रहे हैं कि सरकार के सोलह मंतराले एक प्लेटफॉर्म पर होंगे और साथी साथ कनेक्टिविटी को किस तरह से मजबूत किया जा सकता है उसमें काफी कारगर ये प्लेटफॉर्म सिद्ध होने वाला है विविन्नक शेत्रों में स्वादेशी उन्नत प्रध्योगी की का व्यापक उप्योग भी किया जा सकेगा और प्रधान मंतरी गतिशक्ती योजना अगली पीड़ी की बुनियादी धाचा तयार करने के प्रधान मंतरी बस अब कुछी देर में कारिक्रम इस्थल पर पहुंचने वाले हैं प्रधान मंतरी पहुंच चुके है कारिक्रम इस्थल पर आज भारत अपने भागे परेतरा रहा है कि माननिय प्रधानमंद्री जी को एक शीर्ष नेत्रतु पर पाकर हम सब धन्य भागे हैं और इस देश को आपका सानित दे मिला माननिय बहुत-बहुत स्वागत है माननिय आपका प्रिदेश स्वागत है माननिय प्रधानमंद्री जी आपका मंच पर बहुत-बहुत स्वागत है मंच पर स्वागत है माननिय प्रधानमंद्री जी का माननिय श्री नितिन गटकरी जी, Honorable Minister of Road Transport and Highways माननिय श्री पियुश कोल जी, Honorable Minister of Commerce and Industry, Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Textile ननीजी सरबानन्द सोनुबाल जी, Honorable Minister of Ports, Shipping and Waterways. मननीजी जोटिरादेट्यस इंदिया जी, Honorable Minister of Civil Aviation. मननीजी अश्विनी वेश्नुजी, Honorable Minister of Railways and Electronics and IT. मननीजी राजकुमार सिंग जी, Honorable Minister of Power. मननीजी हर्दीप सिंग पुरी जी, Honorable Minister of Petroleum and Natural Gas, Housing and Urban Affairs. यहाँ उपस थे सभी महानुभावों का मेहमानों का हम फ्रिदय से स्वागत करते हैं मानिनी प्रधान मंत्री जी ने पिछले 20 सालों में बदलाव के अभूत पूर्व इतिहास रचे हैं वे हमेशा मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी पर जोर देते रहे 2014 से इसी अनुभाव ने बदले और बढ़ते नए भारत से विश्व का साक्षातकार कराया भारत ने ये दिखाया कि निरनायत नेत्रित्व के द्वारा विकास शील देश से विकसित देश की ओर बढ़ा जा सकता है जनहित के स्कीम्स को यदि सिधी तक पहुँचाना है वो भी कम समय और कम लागत में तो मंत्रालेयों, विभागों, राजियों, इत्यादी को अपने-अपने साइलोस से निकल कर समनवै से साथ चलना होगा ताकि योजनाओं को गंतव्य तक तीव रिगती से पहुँचाया जा सके अब हम निवेदन करते हैं, Honorable Minister of Commerce and Industry, Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Textile माने नेश्री पियोश कोईल जी से की कृपिया स्वागत संबोधन दे परमादर्णिय मान्य प्रधान मंत्री शिन नरेंद्र मोधी जी आज इस कारिक्रम में जुड़े सभी सनमान्य केंद्रिय मंत्री बंडल में मंत्री वर्चुली देश भर में अलग-अलग कोनों से जुड़े हुए सभी सनमान्य मुख्यमंत्री, लेफटिनेंट गवरनर्स सभी अधिकारी गण जिनोंने भारत को तेजगती से आगे बढ़ाने में बहुत ही सरान्य कदम उठाए हैं सभी उद्योग जगत से जुड़े हुए और व्यापार और उद्योग में भारत को एक स्थान दिलवाने में जो हमारे मित्र काम करते हैं मीडिया के बंदू भाईयों और बेहनों आज देश नवरात्री का पर्फ मना रहा है अश्टमे के दिन आज माद दुर्गा की आराधना होती है पूजा होती है दुर्गा शक्ती का प्रतीक है और आज के दिन हम सबका सौभाग्य है कि मानने प्रधान मंत्री जी के दूर दर्शी नित्रत्तों में बनाई गई आत्मनिर्बर भारत को और गती देने वाली प्रधान मंत्री गती शक्ती योजना जो एक प्रकार से भारत के इंफ्रस्ट्रक्चर डिवेलपमेंट को एक नई गती भी देगी एक नई दिशा देगी और पूरे देश में जो एक नैशनल इंफ्रस्ट्रक्चर पाइपलाइन के माद्यम से माने प्रधान मंत्री जी की कल्पणा है कि विश्वस थर्या इंफ्रस्ट्रक्चर देश में तयार हो उसको आगे बढ़ाने के लिए मार्क बनेगी माने प्रधान मंत्री जी आपने जो ये कल्पणा की थी शुरुवात में तो लगबग असंबव सी लगती थी देश के कोने कोने में एक एक इंडस्ट्रिल एरिया कहां कहां कृशी उत्पादन होता है जहां पे अलग-अलग प्रकार का कारोबार चलता है जहां लोगों को पहुँचाना आवश्चक है दूर दराके के इलाकों तक कनेक्टिविटी की जो कल्पना आपने हम सब को सब के सामदे रखी हमको मार्क दर्शन दिया उसको भासकर अचारिया नैशनल इंस्टिटूट फॉर स्पेस अप्लिकेशन्स और जियो इंफॉर्मेटिक्स बाइजाइक एन के सहयोग से उनके पूरे काम से आज ये पी-एम गती शक्ती नैशनल मास्टर प्लाइन का शुबारम आपके करकमलो द्वारा किया जा रहा है मैं सभी के तरफ से आपको बहुत-बहुत बधाई देता हूँ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ मानि पदान मंत्री जी समय समय पर आपके मारक दर्शन में एक ऐसी पूरी मास्टर प्लाइन जो आगे प्रोजेक्स को रुकावट न होने दे समय पर प्रोजेक्स का शुरुवात हो समय पर प्रोजेक्स लगे बने पारदर्शी तरीके से काम हो निगराने अच्छी रखी जा सके और जवाब देही भी हो कि प्रोजेक्स जो जो काम जो जो देश की आज आवश्चकता है ये कैसे समय पर देश को उपलब्द हो सके देश के नौजवानों को नए अफसर दे चाहे वो क्रिशी शेत्र हो उद्योग हो व्यापार हो लोगों का आवागमन हो हर प्रकार से एक पूरे देश में जो अवेलेबल इंफ्रस्ट्रक्चर है उसको मैप करना जो जो प्रोजेक्स चल रहे हैं उनको मैप पर सुपरिम्पोस करना और आगे की जो जो योजदा हैं चाहे केंद्र सरकार की हो राज्य सरकारों की हो इन सब को जोड कर एक विजिनरी मास्टर प्लैन आज आपके द्वारा देश के समक्ष रखा जाएगा एक पकार से सभी मंत्रालेओं के तालमेल के साथ राज्य और केंद्र सरकारों के तालमेल के साथ ये बनाया गया है और निवेश के लिए एक बड़े अच्छे संकेत लाता है हाल में ही मैं जी ट्वेंटी मिनिस्टर्स की मीटिंग में थोड़ी छलक दे रहा था इस प्रोजेक्ट के बारे में और विक्ष से देश के मंत्री भी आश्चरे चरक हो गए कि ऐसी तो कल्पना उन्होंने भी कभी नहीं की कि पूरे देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को एक प्लान के रूप में एक जुद करके देश के समक्ष रखना और एक प्लान के हिसाब से आगे चलकोई उसको पूरा करना आपने मानने प्रदान मंत्री जी कई सारी योजनाएं देश को जोडने के लिए दी चाहे वो बिजली विबाग का हो देश में एक ग्रिट बने चाहे कर का हो एक टैक्स गुड्स और सर्विसेस टैक्स जी एस्टी अपने देश को दिया एक आइडेंटिफिकेशन आधार के माद्यम से दिया रुपे कार्ड के माद्यम से देश में एक नई उर्जा आई कि हम अपने खुद का पेमेंट सिस्टम मना सके पूरे देश को जोडते वे वन नेशन वन राशन कार्ड से आपने देश के गरीबों को निम्म मत्यम वरगी परिवारों को मौका दिया कि देश में किदर भी जाके वो अपना राशन ले सके और हाल में प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना के तहट आपने लगबक सवा 2 लाग करोड के लागत पर 15 महीने तक 80 करोड भारत वासियों को मुफ्त में 5 किलो अनाज हर महीने देने का जो काम किया है मैं समझता हूँ पूरे देश ने इसकी सराना किये पूरे विश्यों में भारत की पहचान बनी कि भारत सम्वेदन शील नेत्रतों के साथ देश की सेवा करता है और मैं समझता हूँ उसी कड़ी में आज ये पूरे देश को जोड़ने वाला मास्टर प्लैन भी आप उसका शुबारम करने जा रहे हैं माने प्रदार मंत्री जी ये जो परिसर है प्रगती मैदान इसमें हम सब कई बार आ हैं मुझे तो याद है बच्पन से आया करते थे यहां एक्जिबिशन्स देखनें किस जरजर हालत में 2014 में हमें ये मिला था और आपने स्वयम जितनी चिंता करके इसके पूरे परिसर का जो पुनर निर्वान का काम शुरू करवाया और जिस पिकार से बारीक डीटेल्स के अंदर आपने हमें मार्क दर्शन दिया उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा आज हॉल लंबर टू टू फाइव आपके करकमलो द्वारा उद्गाटन होंगे बहुत तेज गती से बाकी कारेकरम काम चल रहा है और आपके नित्रतों में G20 का विश्व समेलन पहली बार भारत में 2023 में होने जा रहा है जिसके लिए ये परिसर समय पे तैयार होगा और एक ऐसा परिसर होगा जिससे पूरे देश को नाज होगा पूरे देश को गर्व होगा मन्य प्रदान बंतर जी आज पूरा विश्व भारत को एक ट्रस्टिड और रिलाइबल पार्टनर के रूप में देखता है मैं समगता हूँ आज का इस कारेक्टरम से एक बड़ा संदेश देश में और विश्व में जाएगा कैसे भारत तेज गती से प्रगती की और बढ़ रहा है प्रदान मंतरी गती शक्ती नैशनल मास्टर प्लान ये आपकी दूर दर्शी नेतरत का एक प्रतीक है और मुझे पूरा विश्वास है कि ये आगे के लिए भारत को एक नई दिशा और भारत की दशा सुधारने का एक बहुत एहम कड़ी बनेगी माने प्रदान मंतरी जी आपके गरिमाई उपस्तिती में देश इस प्रगती मैदान से प्रगती और विकास का एक नया अध्याय लिखने जा रहा है और हम सब आपके उद्भोधन के लिए भी उच्छुक है आपके मार्क दर्चन के लिए भी उच्छुक है आपके आशिरवाद के लिए भी उच्छुक है बहुत बहुत धन्यवाद देश के अर्थ चक्र को नई गती नया रूप देने के हमारे फॉलादी इरादे आगे ही आगे बढ़ते रहे ITPO के नई exhibition complex का ये नया स्वरूप इस बात का आईना है कि हम दिल से भारतिये हैं और आकांक्षाओं से ग्लोबल हैं हम मानिनी प्रधान मंत्री जी से विनम्र अनुरोद करते हैं कि क्रिपिया ITPO के नई exhibition complex का उधगाटन करें रिमोट का बटन दबा कर मानिनी आपका और आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई आईए इसके बारे में कुछ और जाने प्रधान में के लिए एक छोटी सी फिल्म देखते हैं दिल्ली के हिर्दय में बसा प्रगती मैदान दशकों से रहा है राश्ट्र की प्रगती के प्रधर्शन का प्रतीक विकास की नित नई बुलंदियों को छूते देश की आवश्यक्ता के अनुरूप प्रगती मैदान के इंफ्रास्ट्रक्चा को आधुनिक और भविश्य उन्मुखी बनाने की लगातार महसूस की जा रही थी जरूरत देश की राज्टानी बने देश वासियों की आकांग्शाओं देश के संकल्प और देश के सामर्थ का भव्य प्रतीक इसी सोच के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नेत्रत्व में दिल्ली में विश्वस्तरिय इंफ्रास्ट्रक्चर की दिशा में पिछले कुछ वर्षों में समग्र और सतत प्रयास किये गए है उसी कड़ी में शामिल है प्रगती मैदान को आधोनिक और पुनर विकसित करने का प्रधान मंत्री जी का निरने इस परियोजना के तहट 42 लाख वर्ग फीट क्षेत्र फल में हो रहा है निर्मान यहां आज बनकर तयार हो चुके हैं चार एक्जिबिशन हॉल 72,000 बर्ग मीटर में फैले यह हॉल नवीनतम सुविधाओं से युक्त हैं इन हॉनों का उप्यूग कारे क्रमों और प्रधर्शनियों के लिए किया जा सकेगा पूरी तरह एयर कंडिशन हॉल्स विजिटर्स को सुखद अनुभाव देंगे अपने नई स्वरूप में प्रगती मैदान, उद्यम और नवाचार को बढ़ावा देने में महत्वा पूर्ण भूमी का निभाएगा आज चार एक्जिबिशन हॉल का लुकारपन प्रधान मंत्री जी के द्वारा किया जा रहा है प्रगती मैदान के पुनर विकास का एक एहम भाग है अत्याधुनिक अंतर राश्ट्रियस सहसम्मिलन केंद्र यानी IECC इसका मुख्या कर्शन है कन्वेंशन सेंटर जो है स्थानिय आर्किटेक्चर और आधुनिकता का अनूठा संगम इसमें एक साथ साथ हजार लोगों के बैठने की सुविधा होगी कन्वेंशन सेंटर के सामने विस्तरित फ्रंट प्लाजा इसके आकर्शन को और बढ़ाएगा पुनर विकसित प्रगती मैदान में लगभग 4,800 वहनों की भूमिगत पार्किंग बनाई गई है प्रगती मैदान को जोडने वाली महत्वपूरन सरकें, भैरो मार्ग और मथुरा रोट पर ट्रैफिक को सुगम बनाने के लिए पुनर विकास परियोजना के अभिन्ड अंग के रूप में एक तनल और छे अंडर पास बन रहे हैं इनके तैयार हो जाने के बाद नागरिकों को आवाजाही में आसानी होगी और ट्रैफिक जाम और प्रदूशन से छुटकारा मिलेगा पुनर विकासित प्रगती मैदान प्रदान मंत्री जी के न्यू इंडिया के संकल्प को देगा नई मस्भूती और बने का आत्म निर्भर भारत का सशक्त प्रतीक मानिनी प्रधान मंत्री जी की प्रेरणा से जैसे हमने एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना को आत्मसाथ किया वैसे ही सारे मंत्रालेयों, विभागों, राज्यों, इत्यादी को एक होकर श्रेष्ट आउटकम को अंजाम देना है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास को चरितार्थ करना है सभी मंत्रालेयों, विभागों, राज्यों के साथ से, उनके समन्वित प्रयास से, एक अडिक विश्वास से, अब विकास के नए-ने त्योहार सेलिब्रेट करेंगे हम हम अनुरोद करते हैं माननी प्रधान मंद्री जी आपसे कि कृपिया पी एम गतिशक्ति को लॉंच करें रिमोट का बटन दबा कर हम बच्पन से हर गली हर सडक हर चौना है हर गाओं यह हर शहर में यह सूचना पट्टी देखते और पढ़ते आएं हमने ये भी देखा है कि एक सडक बनने के बाद संबंधित विभाग को याद आता है कि यहां तो ऑप्टिकल फाइबर लगाना बाकी था या कुछ दिनों बाद गैस पाइपलाइन बिचाने के लिए फिर से खुदाई शुरू हो जाती है कहीं सडक और रेल तो पहुँच जाती हैं लेकिन इन दोनों को जोडने के लिए आवश्यक लास्ट माइल कनेक्टिविटी नहीं पहुच पाती इन सभी के पीछे सबसे बड़ा कारण है कि अलग-अलग विभाग, अलग-अलग काम करते रहते हैं और इन सब का परिणाम प्रोजेक्ट के पूरा होने में देरी, लागत में बृध्धी और आम जनता को परिशानी ऐसा भी देखा गया है कि एक प्रोजेक्ट तो पूरा हो गया, लेकिन दूसरे प्रोजेक्ट के साथ कोडिनेशन के अभाव से जनसामानने को उसका पूरा लाब नहीं मिल पाता है आईए इसे एक उदाहरन द्वारा समझतें एक फर्टिलाइजर प्लांट तो स्थापित हुआ, लेकिन उस तक गैस पाइपलाइन की विवस्था नहीं की गई गैस पाइपलाइन की अनुपलब्धता के कारण वो प्लांट पूरी तरह से उप्योग में नहीं लाया जा सका जिससे करोडों की लागत से बने उस प्लांट का पूरा लाब जन सामाने तक नहीं पहुँच सका इसी प्रकार सडक निर्मान का काम कई एजेंसियां करती है जैसे प्रमुख राजमार्गों का निर्मान NHAI करती है इसके बाद आगे की सडक का निर्मान राज्जी PWD करती है दूरदरास के गाउं की सडकें प्रधान मंत्री ग्राम सडक योजना के अंतरगत बनती है और सीमावर्तिक क्षेत्रों में सडकें बॉडर रोड ओगनाईजेशन वी यारो बनाती है किसी भी एक विभाग के मध्धिक कोडिनेशन के अभाव से लोगों तक सडकों का पूरा लाब नहीं पहुँच बाता सरकार ने देखा कि इंटर डिपार्टमेंटल कोडिनेशन के अभाव से प्रोजेक्ट कम्पलीशन में बहुत विलंब होता आया है सरकार के अलग-अलग विभागों ने अपने सिस्टम को किया फास्ट ट्रेक पिछले साथ सालों में माननीए प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी के नितृत्व में तमाम ऐसे प्रोजेक्ट्स बने हैं जिसमें सारे विभागों ने समन्वे के साथ काम किया जिससे बड़े अच्छे परिणाम आए जैसे की रेल मंत्राले ने कॉमन ड्रॉइंग अप्रूवल सिस्टम का गठन किया और उसे भी कर दिया ओनलाइन जिससे सारे अप्रूवल्स एक ही पोर्टल पर मिल जाने हैं भारतिय रेल की इस गती से 6 महीने में मिलने वाले अप्रूवल्स अब 2 से 3 महीने में ही मिलने लगे हैं इसी प्रकार पर्यावरणिय मंजूरियों के लिए भी 3 अलग-अलग ओनलाइन सुविधा आरंप कर दी गई हैं जिसके अप्रूवल्स में पहले करीब 2 साल का वक्त लगता था अब ये अवधी घटकर महस कुछ महीनों की हो गई है रोट परिवहन ने नए नैशनल हाईवे और एक्स्प्रेस वे के राइट अफ वे के एक्विजिशन के साथ यूटिलिटी कॉरिडोर का एक्विजिशन करना शुरू कर दिया है जिससे सडक के साथ साथ आप्टिक फाइबर केबल, टेलेफोन, पावर केबल्स को भी साथ में बिचाया जा सके और उसके लिए अलग से राइट अफ वे एक्विजिशन करने की जरूरत ना पड़े इन सारे प्रयासों से यूटिलिटी लगने में बहुत तेजी आ रही है पर इनका लाब जन सामाने तक जल्द से जल्द पहुंच रहा है इसी प्रकार दूर संचार विभाग ने राज्य सरकारों की मदद से राइट OF वे के एक्विजिशन की प्रकृया को सरल बनाया है जिससे टेलिफोन और को एफसी केबल डालने की प्रकृया तेज हो चुकी है और अब टेलिफोन और इंटरनेट कनेक्टिविटी गाउं गाउं तक पहुचाई जा रही है अब समय है इन प्रयासों को इंस्टिटूशनलाइज करने का जब देश आजादी का अमरित महुतसब मना रहा है तब समय है इन प्रयासों को गती देने का शक्ति देने का इस बार लाल के लिए से प्रधानमंत्री जी ने कहा भारत को आदूनिक इंफास्टेक्टर के साथ ही इंफास्टेक्टर निर्बाण में फोलिष्टिक अप्रोच इंटिग्रेटर अप्रोच अपनाने की बहुत जरूरत है आने वाले कुछी सभाय में प्रधानमंत्री जती शक्ति का मेस्टनल मास्टर फ्लान करोल देशवाच्चों को सपना करने वाली बहुत बड़ी योजना लेकर के हम आपके सामने आने वाले हैं लाखो नवजबामों के लिए रोजगार के दे आउसर लेकर के आने वाली विकास में गती की नई इंटिग्रेटर और होलिस्टिक अप्रोच की शक्ति यानि की प्रधान मंत्री गती शक्ति नाशनल मास्टर प्लान फो मल्टी मोडल कनेक्टिविटी इसके अंतरगत इसरो द्वारा विक्सित बाइसाग एन इंटिग्रेटर पोर्टल पर 16 मंत्रालेओं को जोड़ने वाले 200 से ज़ादा लेयर्स काम कर रहे हैं जिससे सभी विभागों को एक दूसरे के काम की मिलेगी विजिबिलिटी पीम गती शक्ति योजना द्वारा रेल, रोड, पोर्ट और सिविल एविएशन सभी आ जाएंगे एक बड़े अंप्रेला प्लान के तहप अब पोर्टल के माध्यम से किसी भी विकास एवन निर्मान कारे में सभी स्टेक होल्डर्स के बीच समनवय होगा जिसके तहट एक ऐसी विवस्था बनाई गई है कि सभी ग्रूप में एक साथ बैठ कर बेहतर प्लानिंग कर सकेंगे इससे लैंड एक्विजिशन के साथ साथ काम भी एक साथ होगा तो परियोजनाओं की लागत में भी कम ही आएगी केंदर सरकार से लेकर राज्य सरकार के विभागों तक, लोकल अबन बॉडी से लेकर निजी कमपनियों तक सभी में होगा ऐसा तालबे जो आज तक कभी नहीं देखा गया नैशनल मास्टर प्लान से ना केवल विभाग, बलकि उनकी योजनाएं भी एक छट के नीचे आएंगी जिससे उनके अमल की गती बढ़ेगी इसके कारे करने की प्रक्रिया को एक उदाहरन द्वारा समझते हैं अब जब किसी भी बंदरगाह की योजना बनती है तो वो आने वाले अगले 40 से 50 वर्षों को ध्यान में रखकर बनाई जाती है तो इतनी विशाल स्तर की परियोजना अब सिर्फ शिपिंग मंत्राले तक ही सीमित नहीं होगी बलकि सडक और रेल नेत्वर्क को भी उचित क्षमता के अनुरूप बनाया जाएगा नैशनल मास्टर प्लान से ये भी पता लगाया जा सकता है कि कहां पर सडक बनी है और कहां पर नई सडक के निर्मान की आवश्यक्ता है नैशनल मास्टर प्लान में हर मंत्राले का डेटा निरंतर अपडेट होता रहेगा यही नहीं नैशनल मास्टर प्लान द्वारा किसी भी सामान को गंतव्य स्थान तक पहुचाने के लिए अश्चिम भारत के प्लान्ट से आई खाद उत्तरी क्षेत्रों के खेतों को लहला हाएगी और किसानों में खुशाली लाएगी। साथ ही नैशनल मास्टर प्लान निवेशकों को बताएगा कि जहां पर वे अपना निवेश करने वाले हैं, वहां सडक और रेल की उपलब्धता कैसी है, इंडस्ट्रेल एरियाज और आसपास का इंवार्नमेंट कैसा है, इससे बिजनस और रोजगार के अवसर प्रगती की परिभाषा केवल यातायाती नहीं, यहां शामिल है गती निरने की, गती सरकारी कारियों की, इस प्लान को गती मिलते ही, भारत में ऐसा इंफ्रस्ट्रक्चर आकार लेगा, जिससे रेल से रोड पुरग हो, रोड से सीपॉर्ट पुरग हो, सीपॉर्ट से पॉ इंटिग्रेटिड मोबिलिटी द्वारा लोकल उत्पादों की बड़े बाजारों तक पहुच बनेगी आसान, हमारे उद्योग भी होंगे, कॉम्टिशन के लिए बेहतर तैयार, और मिर्यात होगा सुगम, और देश की अर्थ विवस्था के चक्के तेजी से खुमेंगे, वरक इंप्रोग्रेस बनेगा, वरक इंपेस, प्रदानमंत्री गति शक्ति, नशनल मास्टर प्लान फर मॉल्टी मोडल कनेक्टिविटी, अधिन वाद मारे नी प्रदानमंत्री जी और सभी देश वास्यों को रिदैसे बदाई, इस अव दूए बिजनस में हमारे भारत की रांकिंग में जबरदस्त उचालाया है, और अब तो कॉस्ट ओफ लॉजिस्टिक्स कम होने से लागत भी कम आएगी, जन सामाने के जीवन से लेकर उद्योग जगत तक एक नई सफूर्ती आएगी, उद्योग जगत की कुछ एमिनेंट शक्सति हमारे बीच उपस्थित है हम चाहते हैं कि हम उनके भी विचार सुने, सबसे पहले हमारा आग्रह है चैमिन आदिति बिड़ला ग्रूप च्री कुमार मंगलम बिड़ला से की कृप्या वे अपने विचार प्रसुत करें य PRथान मतरी जी, नुल्पिने आग्रा प्राद funcion की परेवला लगोडली मृपनो चैमिने का आप। लग्री फैंड़ की का भी आपनी इसेन अपने जोने में प्रदान मंत्री जी, लोक प्रतिनेधी के रूप में निश्वार्थ सेवा के दो द्यशक पूरे होने पर आपको हारदिक शुबकामना है। आपकी देश की प्रगती के लिए संगर्श हमारे लिए एक आदर्श है। आपके निश्वा से हमें गती और श्रक्ति की प्रणा मिलती है। Honorable Prime Minister, 20 years at the helm has given you a perfect 2020 clarity of vision and today's launch of the National Infrastructure Master Plan of Prime Minister गती श्रक्ति गती श्रक्ति is a great example of that vision. This master plan is backed by the Shakti, that is energy and drive of your leadership, and Gatti, that is speed or rather the ambition to accelerate the pace of India's development. The word infrastructure conjures up images of roads and railway, waterways and ports, telecom and electricity networks. All this is at the end of the day about connectivity. The faster, the smoother and the more seamless it is, the more rapid the pace of economic activity and prosperity. For a country which is of subcontinental size, straddling diverse geographies, terrains and climatic conditions, the criticality of infrastructure cannot be overemphasized. Infrastructure is a public good, whose efficient provision not only needs public funds, but great coordination in performance, including several departments, ministries and parts of the government, both at the center and at the states. What are the elements of making infrastructure more effective? First, of course, is a step up in annual investment, which is exactly what the national infrastructure pipeline addresses. Second is easier connectivity between air, road, rail and waterways, including seamless multimodal connectivity, especially at the last mile. And third, a master plan with 360 degree visibility. And that is what PM Gati Shakti is all about. The long-term impact will indeed be deep and sustainable. The impact is far beyond just improving the ease of doing business. In fact, it will have a disproportionate impact on improving the ease of living itself. One striking feature is the way that this program leverages the power of digitization. It uses multi-layered geospatial information to generate real-time dashboards, MIS reports and 3D images. I cannot think of any other government program anywhere in the world of such a large-scale and technology-enabled real-time monitoring of such large-scale development projects. This is yet another example where India is setting a global benchmark for digital governance. To me, Gati Shakti embodies and combines some unique features that make a paradigm shift in governance. Firstly, it takes a platform approach using the most modern technology. It brings all stakeholders onto one platform. Such breaking of silos within the government is indeed a utopian condition or a dream come true for all of us in industry. The platform approach also increases transparency all around and helps resolve bottlenecks quickly. Second is the outcome-based approach. Gati Shakti marks its departure from the traditional approach to planning. There is a greater emphasis and granularity in specifying targets in terms of outcomes and not merely outlays. For instance, the plan specifies that by 2024-2025, India will have 2 lakh kilometers of national highways, 35 lakh kilometers of optic fiber, 454,000 kilometers of transmission network and so on. Clearly, targets have been specified in great detail. Managing and building high-quality infrastructure is, I believe, a national enterprise. Furthermore, we must remember that roads and rivers do not respect state boundaries. Therefore, a holistic approach to infrastructure has to navigate the challenges of working through a very complex federal system. It is almost like conducting a grand yet complex orchestra. The outcome is a symphony like the PM Gati Shakti. I firmly believe that this symphony has the potential to change mindsets and show a path for government, industry, academia and civil society to come together and act for the collective prosperity of India. The synergy that comes from such a collaboration is a force multiplier. Congratulations again, Honorable Prime Minister, on the launch of yet another path-breaking and very deep impact initiative. Thank you very much. Thank you, Honorable Prime Minister, on the launch of the CMD Tractors and Farm Equipment Limited, Shremati Mallika Srinivasan. Honorable Prime Minister, Honorable Ministers and Distinguished Invitees. Under our Prime Minister's visionary leadership, Gati Shakti propels India into the next phase of robust growth through creation of sustained competitive advantage. Government policy today clearly focuses on creating an ecosystem, an ecosystem measured along multidimensional parameters that will attract private sector investment. Gati Shakti is at the epicenter of this ecosystem, bringing together as it does a holistic and integrated infrastructure plan with a geospatial digital platform that uses cutting-edge technology and digital tools to address the critical issues of coordination, simplification, agility, speed, and cost-effective implementation. It promises to be a game-changer and the engine of economic growth and employment for the next decade towards a $5 trillion economy. Honorable Prime Minister, sir, on behalf of the private sector, I'd like to express my deep appreciation of your government's far-sighted, focused approach that is delivered with speed and scale. The Indian logistics industry is growing rapidly. The successful GST implementation has resulted in the wide adoption of the hub-and-spoke model and has already significantly reduced losses and increased logistics efficiency. Gati Shakti will go much further with respect to the cost of doing business element in making India's manufacturing competitive for both domestic demand and for exports. An enhanced ease of doing business coupled with an open democracy and increasingly friendly investor laws offers a strong proposition to investors, reducing as they do the risk of doing business. Changing global trade relations, geopolitics, and COVID-induced supply chain disruptions have compelled businesses to rebalance their supply chains. Given the dual advantage of ease and lower risk, multimodal connectivity holds the key to supply chain rebalancing decisions for global investors and a well-executed Gati Shakti vision will undoubtedly attract investment. The National Master Plan ties in well with the Prime Minister's vision for agriculture. Logistics, even at the stage of the primary produce, is a significant portion of the cost of the produce. The primary processed food market is projected to rise from $200 billion to over $500 billion, but only 10 to 15% of primary processed food goes towards higher value-added processing. Even in our exports of over $40 billion, only 14% is processed food. A multimodal infrastructure push alongside the development of planned mega-food parks and agro-processing centers and rural connectivity with optic fiber cables at each village level will accelerate the value chain development of agri-food produce. Tourism is an area that affords ample opportunity for growth and employment generation. With an expenditure of over $21 billion annually on outbound tourism, there is a strong potential to channel international tourists to domestic tourism with an opportunity to double the quantum of domestic tourists on a pure comparison basis. This sector stands to gain strongly from Gati Shakti. The Honourable Prime Minister recently referred to entrepreneurs as growth ambassadors. Sir, your government is leaving no stone unturned to make India the destination of choice in all respects. And I'd like to assure you that as Indian entrepreneurs, we will do the country proud. Thank you. Thank you. Thank you. The Honourable Prime Minister of India, Shri Narendra Modiji, cabinet ministers, ministers, other distinguished ministers, chief ministers, excellencies, ladies and gentlemen. The last two decades of leadership in public office by our Honourable Prime Minister has witnessed some of the most landmark reforms and initiatives that this country has seen. So you've transformed the landscape for us in industry, first in Gujarat and then across the country in the last seven years. Today, on behalf of the entire industry, and I stand as CII President, I must compliment you on the stellar national development initiative. The launch of PM Gati Shakti National Master Plan will be a game changer for the industry and would help to harness the potential of the industry in line with your vision of scale and speed. Back in 2006, we had under the India at 75 vision, dreamt of India as a developed nation. And today, as we celebrate Azadi Kamrit Mahautsav, under your leadership, we are again seeing this dream take shape. Your personal engagement and trust is instrumental to the transformation of the infrastructure sector that we are seeing today, marked by innovative policies, significant funding, and close and continuous monitoring. Gati Shakti is yet another exemplary program in this endeavor. So on behalf of industry, I would like to underline five important highlights which we think is going to have a far-reaching impact. First, with a GIS-based ERP system to map the existing and proposed connectivity projects, there will be a great clarity on how different regions and industrial hubs in the country are linked, particularly for last-mile connectivity. Second, the holistic and integrated transport connectivity strategy which incorporates roads and highways, railways, ports, airports, and waterways into a single, well-targeted synergistic network will greatly support MAKE-IN-India and integrate different modes of transport. Three, it will greatly add to manufacturing competitiveness in this country. The competitiveness of Indian industry is sometimes disadvantaged because of higher logistics costs, and this initiative will surely go a long way to address that. For the infrastructure, construction can be a large employment multiplier in this country, creating new job opportunities in the rural areas as well, which is much needed. In fact, new connectivity and linkages will enable the regions that are currently excluded to be added into the economic mainstream and generate consequent business opportunities. Five, Gatti Shakti will enable and facilitate planning, implementation, monitoring, and administration of transport infrastructure projects on an ongoing basis and will institutionalize it. Sir, as we welcome yet another transformative idea and reform from you, Let me reiterate on behalf of industry and CII that we shall remain committed, as always, to supporting you as you build a modern and new India. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Now, Shri Deepak Garg, who is a co-founder of Rivigo K. Honorable Prime Minister, ministers on the dais and respected dignitaries in the audience, thank you for providing me the opportunity to share my thoughts today on the Gatti Shakti initiative. Gatti Shakti is the most profound and unprecedented program India has ever launched for our nation's progress. This will not just give Gatti to our aspiration of building a $5 trillion economy, but also inspire billions of young entrepreneurs like me to contribute towards building the new India. My personal entrepreneurship journey story started in 2014 in the space of logistics, and Rivigo has been an observant, participant, and beneficiary of all the infrastructure and policy initiatives of the last seven years, be it GST, road infrastructure, build-outs, fast tags, digital India, and so on. Last seven years have also seen Indian entrepreneurship and startup space come of age. There is unbridled enthusiasm and belief that we can be the best in the world. I see youth of India in every small town aspiring to be a job creator and planning big and bold new ideas. The timing of this program, honorable Prime Minister, is terrific in that respect. Gatti Shakti will provide the next set of trust and boost to entrepreneurs like me and million others who are always looking for Gatti and Shakti to build their dreams and contribute to building the new India. There are three key thoughts that I would like to share with you all today. First, the size and scale of the program is extraordinary. This is a bigger plan than anything India has ever seen, and it competes with big infrastructure spending of economies like the U.S. and China. It is once-in-a-generation investment in India that will uplift lives of millions of Indians out of poverty, provide jobs and entrepreneurship opportunities to the youth, and get India ready to be the most innovative and resilient economy of the 21st century. Second, the economic impact of such an initiative is immense. Every dollar investment leads to 20 cents of socioeconomic outcome. The multiplier impact of such an investment is unprecedented. The other way to look at this is if you are able to shave off six percentage points out of logistics cost of 14% and bring it down to 8%, we are talking about a very large savings flowing through the economy. We all know that India will not become a superpower by being a domestic economy. We need to be the manufacturing and service hub of the world. While digital India and focus on technology has set up India well for the service exports for times to come, I believe Gatti Shakti will lower the cost of logistics significantly and make our manufactured exports competitive. This will unleash the new wave of entrepreneurship in India and significantly boost the Make in India program. Third is the network effects. Given the Gatti Shakti program is anchored centrally and all ministries work together to break silos and work on an integrated plan, we may see big network effects emerge. Network effect is when addition of a single node adds value to the entire network. A single road somewhere can add value to the airport network and port network and so on and so forth. Measuring network effects will lead to the ROI measurement of the projects in the right spirit and will ensure that every rupee will go to the right and productive resources. This is something South Korea and Australia has done in the recent past, so I'm very positive about the plan and the impact it can generate. There cannot be a better time in our history to build in India. There are infinite opportunities and infinite possibilities in the new India. I urge my fellow entrepreneurs to dream bigger and bolder. If not now, then when? As Honorable Prime Minister said in his Independence Day speech, very poetically and very aptly, यही समय है, सही समय है, हूँ बहुद-बहूद धनिवाद आपका कारिया कार्य विशेशग्यो नित्यम राष्ट्रहिते रतः इन पंक्तियों को चरितार्थ करते हुए मानिनी प्रधान मंद्री जी करतव विबद्ध होकर नित्य राष्ट्रहित में सनलगने हैं हम सब सौभाग्यशाली हैं कि हम सब उन पलों के साक्षी बन रहे हैं जब मानिनी प्रधान मंत्री जी के नेत्रित्व में भारत की विश्व में साख भी है और धाक भी जब देश में सामाने जन के जीवन स्तर से लेकर पूरे इंफ्रास्टक्चर तक सुखद काया कल्प हो रहा है भारत गर्व की पराका मानिनी प्रधान मंत्री जी से हम सब की विनम्र अनुनाय है कि क्रिप्या हम सब को संबोधित करें हम सब का मार्गर दर्शन करें अगर अगर नमस्कार केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी स्री नितिन गड़करी जी प्यूश गोयल जी हर्दिपशी पूरी जी सर्वानंत सोनवाल जी छी ज्यतिरादित्य सिंधिया जी श्री अश्वीनी वैस्ट नव जी श्री राजकुमार सी जी अलग-अलग राज्य सरकारों के आदर्निय मुख्यमंत्रीगाण, लेप्रिनन गवर्नर्स, राज्य मंत्री मंडल के सदस्य, उद्योग जगत के साथ ही, अन्य महानुभाव, और मेरे पैयरे भाईयों और भेनों, आज दुर्गाष्ट मी है, पूरे देश में आज शक्ती स्वरूपा का पूजन हो रहा है, कन्या पूजन हो रहा है, और शक्ती की उपासना के इस पुन्य अवसर पर देश की प्रगती की गती को भी शक्ती देने का शुबकार्य हो रहा है, यह समय भारत की आज़ादी के 75 वर्ष का है आज़ादी के अमरित काल का है आत्मन निर्भर भारत के संकल्प के साथ हम अगले 25 वर्षों के भारत की बुनियाद रच रहे हैं PM गतिशिक्ती नेशनल मास्टर प्लान भारत के इसी आत्म बल को आत्म विश्वास को आत्म निर्भरता के संकल्प तक ले जाने वाला है ये नेशनल मास्टर प्लान 21 सदी के भारत को गतिशक्ती देगा Next Generation Infrastructure और Multimodal Connectivity को इस नेशनल प्लान से गतिशक्ती मिलेगी Infrastructure से जुड़ी सरकारी नीतियों में Planning से लेकर Execution तक को ये नेशनल प्लान गतिशक्ती देगा सरकार के प्रोजेक्स ताय समय सीमा के भीतर पूरे हो इसके लिए ये गतिशक्ती नेशनल प्लान सही जानकारी और सटीक मारदर्शन करेगा गतिशक्ती के इस महाअभियान के केंद्र में हैं भारत के लोग, भारत की इंडिस्ट्री, भारत का व्यापार जगत, भारत के मेनिफेक्टरर्स, भारत के किसान, भारत का गाउं ये भारत की वर्तमान और आने वाली पीडियों को 21 सदी के भारत के निर्मान के लिए नई उर्जा देगा उनके रास्ते के अवरोद समाप्त करेगा ये मेरा सवभाग्य है कि आज के इस पावन दीन में पी-एम गतिशक्ती नेस्टर प्लान इसका शुभारम करने का मुझे अवसर मिला है साथियों आज ही यहाँ प्रगती मैदान में बन रहे इंटरनेशनल एग्जिबिशन कम कन्विंशन सेंटर के चार प्रदर्शनी हौल का लोकारपन भी हुआ है दिल्ली में आधुनिक इंफ्रा से जुड़ाई ये भी एक एहम कदम है ये एग्जिबिशन सेंटर्स, हमारे MSMEs, हमारे हैंडिक्राप्ट, हमारे कुटिरुद्योग को अपने प्रोडर्स दुनिया भरके बाजारों के लिए सोकेस करने ग्लोबल मार्केट तक अपनी पहुँच बढ़ाने में बहुत बड़ी मदद करेंगे मैं दिल्ली के लोगों को, देश के लोगों को बहुत बढ़ाई देता हूँ, शुब कामनाई देता हूँ साथियों हमारे यहां दसकों तक सरकारी व्यवस्ताओं ने जिस तरह काम किया है उस वज़र से सरकारी शब्द आते ही लोगों के मन में आता था खराब कॉलिटी, काम में बरसों की देरी, बेवज़र रुकावटे, जनता के पैसे का अपमान मैं अपमान इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि जो टैक्स के रुप में देश की जनता सरकार को देती है उस पैसे का इस्तमाल करते समय सरकारों में ये भावना ही नहीं होती थी कि एक भी पैसा बरबाद नहीं होना चाहिए हरे को लगता है रे यार ऐसे ही चल रहा है चलने दो, चलता है क्या है देश वासी भी अभ्यस्त हो गए थे, कि देश ऐसे ही चलेगा वो परिशान होते थे, दूसरे देशों की प्रगति देख उदास होते थे और इस भावना से भर गए थे, कि कुछ बदल नहीं सकता था जैसा अभी हम वीडियो में भी देख रहे थे हर जगा नजर आता था, वर्क इन प्रोग्रेस वर्क इन प्रोग्रेस लेकिन वो काम कभी पूरा होगा भी या नहीं समय पर पूरा होगा या नहीं, ये लेकर कोई विश्वास देनता के मन में नहीं था वर्क इन प्रोग्रेस का बॉर्ड एक तरह से अविश्वास का प्रतिक बन गया था ऐसी स्थिति में देश प्रगति कैसे करता है प्रगति भी तभी मानी जाएगी, जब उसमें गती हो गती के लिए एक अधीरता हो गती के लिए एक सामुहिक प्रयास हो आज 21 सदी का भारत सरकारी व्यवस्ताओं की उस पुरानी सोच को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहा है आज का मंत्र है विल for progress, work for progress, war for progress, plan for progress, preference for progress हमने ना सिर्फ परियोजनाओं को ताए समय सिमा में पूरा करने का वर्क कल्चर न्विक्सित किया बल्कि आज समय से पहले प्रोजेक्ट पुरे करने का प्रयास हो रहा है अगर आज भारत आधुनिक इंफ्रास्टर्टर के निर्मान के लिए जादा से जादा इंवेस्टमेंट करने के लिए प्रतिबत है तो वही आज का भारत हर वो कदम बे उठा रहा है जिससे प्रोजेक्ट में देरी ना हो रुकावटे ना आए कम समय पर पूरा हो साथियों देश का सामान्य मान भी एक छोटा सा भी घर बनाता है तो उसके लिए बकाइदा प्लानिंग करता है कोई बड़ी उनिवर्सिटी बनती है कोई कॉलेज बनाता है तो भी पूरी प्लानिंग के साथ बनाए जाता है समय समय पर उसके विस्तार की गुंजाईश को भी पहले से ही सोच लिया जाता है और यह समय हर किसी का अनुभव है हर एक का यह अनुभव से आप गुजरे हैं लेकिन दुर्भाग्य से हम भारत में इंफ्रास्ट्रक्टर से जुड़े प्रोजेक्स में कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग से जुड़ी अनेक कमियां रोज मर्रा अनुभव करते हैं थोड़ा बहुत जहां हुआ भी है तो हमने देखा है कि रेलवे अपनी प्लानिंग कर रही है रोड टांस्पर डिपार्टमेंट अपनी प्लानिंग कर रहा है टेलीकॉम डिपार्टमेंट की अपनी प्लानिंग होती है गैस नेटवर्क का काम अलग प्लानिंग से हो रहा है ऐसे ही तमाम डिपार्टमेंट अलग-अलग प्लान करते हैं हम सभी ने ये भी देखा है कि पहले कहीं सड़क बनती हैं सड़क बिलकुल तयार हो जाती है और फिर कोई पानी वाला डिपाट्मेंट आएगा वो पानी की पाईब पिलीज की खुदा ही कर देता है फिर पानी वाले-पहुंच जाते हैं इसी प्रक्तरा काम होता रहता है ये भी होता है कि रोड बनाने वाले डिवाइडर बना देते हैं और फिर ट्रैफिक पुलिस कहती हैं कि इससे तो जाम लगा रहेगा डिवाइडर हटाओ कहीं चोनाये पर सरकिल बना दिया जाता है तो ट्राफिक सुचारू रूप से चलने में बजाए वहाँ अव्यवस्ता होने लगती है और हमने देश भर में ऐसा होते हुए देखा है इन परिस्तितियों के बीच जब सारे प्रोजेक्स को सिंक्रोनाइज करने की जरूरत बिगड़ी हुई पात को ठीक करने में बहुत मेहने लगती है साथियों इस जितनी भी दिक्कते हैं उसका मूल कारण यह है कि मैक्रो प्लानिंग और माइक्रो इंप्लिमेंटेशन जमीन आसमान का अंतर होता है अलग-अलग विभागों को पता ही नहीं होता कि कौन सा राज्यों के पांच भी इस तरह की जानकारी एड़वांस में नहीं होती है इस तरह के साहिलोस के कारण निर्णे प्रक्रिया भी प्रभावित होती है और बजट की भी बरबादी होती है सबसे बड़ा नुक्सान ये होता है कि शक्ती जूड़ने के बज़ाए शक्ती मल्टिप्लाइ होने के बज़ाए शक्ती विभाजित हो जाती है जो हमारे प्राइवेट प्लियर से उन्हें ने भी ये ठीक ठीक पता नहीं होता कि बविश्वें यहां से सड़क गुजरने वाली है यहां से कैनाल बनने वाली है यहां को पावर स्टेशन लगने वाला है इस वजह से वो भी किसी खेत्र को लेकर किसी सेक्टर को लेकर बहतर प्लान नहीं कर पाते हैं इन सारी दिक्कतों का हल पी एम गतिशक्ती नेस्ट्रल प्लान इससे ही निकलेगा जब हम मास्ट्रल प्लान को आधार बना कर चलेंगे तो हमारे रिसोर्सिज का भी ऑप्टिमम उटिलाइजेशन होगा साथियों हमारे देश में इन्फ्रास्ट्रक्चर का विशे जादातर राजनितिक दलों की प्रात्विक्ता से दूर रहा है यह उनके गोष्णा पत्रभे में भी नजर नहीं आता है अब तो यह स्थित्या आ गई है कि कुछ राजनितिक दल देश के लिए जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्मार पर आलोचना करने में गर्व करते हैं जबकि दुनिया में इस स्विकृत बात है कि सस्टेनेबल डवलप्मेंट के लिए क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मार एक ऐसा रास्ता है जो अनेक आर्थिक गतिविदियों को जन्व देता है बहुत बड़े पैमाने पर रोजगार का निर्मान करता है जैसे स्कील मैन पावर के बीना हम किसी इक शेत्र में आवश्यक प्रणाम नहीं प्राप्त कर सकते वैसे ही बहतर आधुनिक इंस्पार स्ट्रक्चर के बीना हम चौँ तरफा विकास नहीं कर सकते साथियों राज रिति की इच्छा सकती की कमी के साथ ही देश के इंफ्रास्रक्टर डेवलप्मेंट को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया सरकारी विभागों के बीच आपसी तालमेल की कमी ने आपसी खिंचतान ने राज्यों में भी हमने राज्य सरकारों और स्थानिय निकारों के बीच इस विशे पर तनाव होते देखा है इस वज़ा से जो प्रोजेक्ट देश की एकोनामी ग्रोथ को बढ़ाने में मददगार होने चाहिए थे वही प्रोजेक्ट देश के विकास के सामने एक दिवार बन जाते हैं समय के साथ बर्सों से लटके हुए प्रोजेक्ट अपनी प्रासंगिक्ता अपनी जरुरत भी खो देते हैं मैं जब 2014 में यहां दिल्ली एक नई जिम्मेवारी के साथ आया तो भी ऐसो सेंकडो प्रोजेक्ट से जो दसकों से लटके हुए थे लाखो करोड रुपिये के ऐसे सेंकडो प्रोजेक्ट की मैंने खुद समिक्षा की सरकार के सारे विभागों सारे मंत्रालों को एक प्लेटफर्म पर लाकर खड़ा कर दिया सारी रुकावटों को दूर करने का प्रयास किया मुझे संतोस है कि अब सबका ध्यान इस और गया है कि आपसी तालमेल की कमी की वज़र से परियोजनाओं में देरी ना हो अब होल अब गवर्मेंट एप्रोच के साथ सरकार की सामुईक शक्ति योजनाओं को पूरा करने में लग रही है इसी वज़ह से अब दसकों से अधुरी बहुत सारी परियोजनाएं पूरी हो रही है साथियों पीएम गती शक्ति अब ये सुनिस्चित करेगी कि 21 सदी का भारत इंफ्रास्ट्रक्टर प्रोजेक्ट में कोडिनेशन में कमी की वज़र से ना पैसे का नुक्सान उठाएं और ना ही समय गवाएं पीएम गती शक्ति नेशनल मास्टर प्लान के तहट रोड से लेकर रेलिवे तक एविएशन से लेकर के अगरिकल्चर तक विभिन्न मंत्रालयों को विभाकों को इस से जोड़ा जा रहा है हर बड़े प्रोजेक्ट को हर डिपार्टमेंट को सही जानकारी सतिक जानकारी समय पर मिले इसके लिए टेक्नलोजी प्लेटफर्म भी तयार किया गया है आज यहां कई राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यों के अन्य प्रतिनिदी भी जुड़े हैं मेरा सभी से आग्रह है कि जल्द से जल्द आपके राज्य भी पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लांट से जूड़कर अपने राज्य की योजनाओं को गति दें इससे राज्य के लोगों का भी बहुत लाब होगा साथियों पी एम गतिशक्ती मास्टर प्लांट सरकारी प्रोसेस और उससे जुड़े अलग-अलग स्टेकॉलर्स को तो एक साथ लाता ही है यह ट्रांस्पोर्टेशन के अलग-अलग मोर्स को आपस में जोडने में भी मदद करता है यह होलिस्टिक गवर्नेंस का विस्तार है अब जैसे गरीबों के गर से जुड़ी योजना में सिरफ चार दिवारी नहीं मनाई जाती बलकि उसमें टॉयलेट, बिजली, पानी, गैस, कनेक्शन भी साथ ही आता है ठीक वैसा ही विजन इसमें इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए भी है अतीत में हमने देखा है कि उद्योगों के लिए स्पेशल जोन का ऐलान तो किया जाता था लेकिन वहां तक कनेक्टिविटी या फिर बिजली, पानी, टेलीकॉम पहुँचाने में गंबिरता नहीं दिखाई जाती थी साथियों ये भी बहुत सामाने बात थी कि जहां सबसे ज़्यादा माइनिंग का काम होता है वहां रेल कनेक्टिविटी नहीं होती थी हम सभी ने ये भी देखा है कि कहीं पॉर्ट होते थे तो पॉर्ट को सहर से कनेक्ट करने के लिए रेल या रोड की सुविधाओं का अभाव होता था ऐसी ही बज़ों से भारत में प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ती रही है हमारे एक्सपोर्ट की कॉस्ट बढ़ती रही है हमारा लॉजिक्स्टिक कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहा है निशित तोर पर ये आत्मा निर्बर भारत के निर्मान में बहुत बड़ी रुकावट है एक स्टडी है कि भारत में लॉजिक्स्टिक कॉस्ट जीडीपी का करीब करीब 13 परसंट है 13 प्रतिशत है दुनिया के बड़े तेज़ों में ऐसी स्थिती नहीं है ज्यादा लॉजिक्स्टिक कॉस्ट की वज़े से भारत के एक्सपोर्ट की कंपिटिटिवनेज बहुत कम हो जाती है जहां प्रोडक्शन हो रहा है वहां से पोर्ट तक पहुँचाने का जो खर्च है उस पर ही भारत के एक्सपोर्टर्स को लाखों करोड रुपिय खर्च करने पड़ते हैं इस वज़े से उनके प्रोड़क्ट की किम्मत भी बेतहासा बढ़ जाती है। उनका प्रोड़क्ट दूसरे देशों के मुकाबले बहुत महेंगा हो जाता है। लास्ट माइल कनेक्टिविटी और मजबूत हो। इसलिए ये पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान बहुत बड़ा और बहुती महत्वपुन कदम है। इस दिशा में आगे जाने बढ़ने पर हर प्रकार का इंफ्रस्ट्रक्टर दूसरे इंफ्रस्ट्रक्टर को सपोर्ट करेगा। उसका पूरक बनेगा। और मैं समझता हूँ, हर कारण, हर स्टेक होल्डर को भी, हर ज्यादा और ज्यादा उच्छा से इससे जुनने की प्रेणा मिलेगी। साथियो, PM गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान देश की पॉलिसी मेकिंग से जुड़े, सभी स्टेक होल्डर्स को, इन्वेस्टर को एक एनलिटिकल और डिसिजन मेकिंग टूल भी देगा। इससे सरकारों को प्रभावी प्लानिंग और पॉलिसी बनाने में मदद मिलेगी। सरकार का अनावश्य खर्च बचेगा और उद्यमियों को भी किसी प्रोजेक्ट से जुड़ी जानकारी मिलती रहेगी। इससे राज्य सरकारों को भी अपनी प्राक्तिक ताय करने में मदद मिलेगी। जब ऐसा डेटा बेस मेकानेजम देश में होगा तो हर राज्य सरकार निवेशकों के लिए टाइम बाउंड कमिट्मेंट दे पाएगी। इससे इन्वेस्ट्मेंट डेस्टिडेशन के रूप में भारत की बढ़ती साथ को नई बुलन्दी मिलेंगी, नए आयाम मिलेगा। इससे देश्वाचियों को कम कीमत में बहतरीन क्वालिटी मिलेगी। युवाओं को रोजगार के लिए नए आउसर मिलेंगे। साथियों, देश के विकास के लिए ये बहुत जरूरी है कि सरकार के इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े। सभी विभाग एक दुसरे के साथ बैठें, एक दुसरे की कलेक्टिव पावर का इस्तेमाल करें। बीते वर्षों में इसी एप्रोच ने भारत को अभूत पुर्वक गति भी दी है। पिछले सत्तर वर्षों की तुलना में, आज भारत पहले से कहीं ज़्यादा स्पीड और स्केल पर काम कर रहा है। चाथियों, भारत में पहली इंटरस्टेट नेचरल गैस पाइपलाइन, 1987 में, 1987 में कमिशन हुई थी। इसके बाद, साल 2014 तर, यानि 27 साल में, देश में, 15,000 किलोमेटर नेचरल गैस पाइपलाइन बनी। आज देश भर में, 16,000 किलोमेटर से ज़्यादा नई गैस पाइपलाइन पर काम चल रहा है। ये काम, अगले 5-6 वर्षों में पुरे होने का लक्ष है। यानि, जितना काम 27 वर्षों में हुआ, हम उससे ज़्यादा काम, उसके आदे समय में करने का लक्ष लेकर चल रहे है। काम करने की यही रफ्तार आज भारत की पहचान बन रही है। 2014 के पहले के 5 सालों में सिर्फ 1,900 किलोमिटर, 1900 किलोमिटर रेल लाइनों का दहरी करन होता था। बीते साथ वर्षों में हमने 9,000 किलोमिटर से ज़्यादा रेल लाइनों की डबलिंग की है। कहां 1900 और कहां 7,000। 2014 से पहले के 5 सालों में सिर्फ 3,000 किलोमिटर रेल लेवे का बिजनी करन हुआ था। बीते साथ वर्षों में हमने 24,000 किलोमिटर से भी अधिक रेल लेवे ट्रेक का बिजनी करन किया। कहां 3,000, कहां 24,000। 2014 के पहले लगवग 200 किलोमिटर ट्रेक पर ही मेटरो चल नहीं थी। आज 700 किलोमिटर तक मेटरो का बिस्तार हो चुका है और 1000 किलोमिटर नए मेटरो रूट पर काम चल रहा है। 2014 के पहले 5 सालों में सिर्फ 60 पंचायतों को ही 60 पंचायतों को ही ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा जा सका था। बीते 7 वर्सों में हमने डेड़ लाग से अधीक ग्राम पंचायतों को अप्टिकल फाइबर से कनेक कर दिया है। कनेक्टिविटी के पारंपारिक माध्यमों के विस्तार के साथ साथ इनलेंड वाटरवेज और सी प्लेंज नया इंफ्रास्ट्रेक्टर भी देश को मिल रहा है। दो हजार चोबिस तक देश में सिरफ पांच वाटरवेज थे। आज देश में तेरा वाटरवेज काम कर रहे हैं। दो हजार चौदा से पहले हमारे पॉर्ट्स पर वेसल टर्न अराउंड टाइम 41 अवर 41 गंटे से भी जादा था। अब ये घटकर 27 गंटे प्रह गया है। इसे और कम करने का प्रयाद भी किया जा रहा है। साथ योग कनेक्टिविटी के अलावा जरूरी दूसरे इंफ्रासेक्टेर के निर्मार को भी नई रप्तार दी गई है। बिजली की प्रोडक्शन से लेकर ट्रांस्मिशन के पूरे नेटवर्क को ट्रांस्फरम किया गया है। वन नेशन वन पावर ग्रीड का संकर्प सित्ध हो चुका है। 2014 तक देश में जहां तीन लाग सर्कीट किलोमेटर पावर ट्रांस्मिशन लाइन्स थी वही आज ये बढ़कर सबाद चार लाग सर्कीट किलोमेटर से भी जादा हो चुकी है। New and Renewable Energy के मामले में जहां बहुत ही Marginal प्रेयर थे वही आज हम दुनिया के टॉप पांच देशों में पहुँच चुके हैं। 2014 के install capacity से करीब करीब तीन गुना capacity यानि 100 गिगाओर से ज्यादा भारत हासिल कर चुका है। साथियों आज देश में aviation का आदूनिक ecosystem विक्सित करने पर तेजी से काम हो रहा है। Air connectivity बढ़ाने के लिए देश में नए airports के निर्मार के साथ ही हमने air space को भी और ज्यादा खोल दिया है। बिते एक दो वर्षों में ही 100 से ज्यादा air routes की समिक्षा करने उनकी दूरी गटाई गई है। जिन खेत्रों के उपर से passenger flights के उड़ने पर पाबंदी थी उसे भी हटाया गया है। इस एक फैसले से बहुत से सहरों के बीच air time कम हुआ है, उड़ान का समय कम हुआ है। मजबूती देने के लिए नई MRO policy बनाना है। जिस GST काम पूरा करना हो, पाइलर्स की training की बात हो, इन सभी पर काम किया गया है। साथियों, ऐसे ही प्रयासों से देश को विश्वास हुआ है, कि हम तेज गती से काम कर सकते हैं, बड़े लक्ष, बड़े सपने भी पूरे हो सकते हैं। अब देश की अपेक्षा और आकांक्षा दोनों बढ़ गई हैं। इसलिए आने वाले तीन चार वर्षों के लिए हमारे संकल पे भी बहुत बड़े हो गए हैं। अब देश का लक्ष है, लॉजिक स्टिक्स, कॉस्को कम से कम करना, रेलिवे की कारगो क्षमता बढ़ाना, पॉर्ड कारगो कैपेसिटी बढ़ाना, टर्न एराउंड टाइम को कम करना, आने वाले चार पांच साल में देश में कुल मिला कर। दो सो से जादा एरपोर्ट, हैलिपेड और वाटर एरोड्राम बनकर तैयार होने जा रहे हैं। अभी जो 19,000 किलोमेटर के करीब का हमारा गेस पाइपलाइन नेटवर्क है, उसे भी बढ़ा कर लगबग दो गुना किया जाएगा। साथियों, देश के किसानों और मच्वारों की आय बढ़ाने के लिए प्रोसेसिंग से जुड़े इंफ्रास्रेक्टर को भी तेजी से विस्तार दिया जा रहा है। 2014 में देश में सिर्फ दो मेगा फुड़ पार्क थे, आज देश में 19 मेगा फुड़ पार्क काम कर रहे हैं। अब इनकी संख्या 40 से अधिक तक पहुंचने का लक्ष है। बीते साथ सालों में फिशिंग क्लस्टर्स, फिशिंग हार्बर और लेंडिंग सेंटर्स की संख्या 40 से बढ़कर 100 से अधिक तक पहुंच चुकी है। इसमें दो गुना से जादा के वृद्धी करने का लक्ष लेकर हम चल रहे हैं। साथ क्यों, डिफेंस सेक्टर में भी पहली बार व्यापक प्यास हो रहा है। अभी तामिलनाडू और यूपी में दो डिफेंस कोरिडूर पर काम चल रहा है। electronics और IT manufacturing में आज हम तेजी से अग्रणी देशों में शामील हो रहे हैं। एक समय हमारे यहां पांच manufacturing cluster थे। आज 15 manufacturing cluster हम तयार कर चुके हैं और इसे भी दो गुना तक वृद्धी का target है। बीते सालों में चार industrial corridor सुरू हो चुके हैं। और अब ऐसे corridors की संख्या को एक दर्जन तक बढ़ाया जा रहा है। साथियों आज सरकार जिस approach के साथ काम कर रही है। उसका एक उधारण plug and play infrastructure का निरमार भी है। अब देश की industry को ऐसी सुविदाय देना का प्रयास है। जो plug and play infrastructure से युक्त हो। यानि देश और दुनिया के निवेशकों को सिर्फ अपना system लगाना है। और काम शुरू करना है। जैसे greater noeda के दादरी में ऐसी ही integrated industrial township तयार हो रही है। इसको पुर्वी और पस्चिवी भारत के ports से dedicated freight corridor से जोड़ा जा रहा है। इसके लिए यहां multi-modal logistics hub बनाया जाएगा। इसी के बगल में multi-modal transport hub बनेगा। जिसमें state-of-the-art railway terminus होगा। जिसको inter- or intra-state bus terminus मिलेगा। mass rapid transit system और दूसरी सुविदाओं से support किया जाएगा। देश के अलग-अलग हिस्सों में ऐसी ही सुविदाओं के निर्मान से भारत दुनिया की business capital बनने का सपना साकार कर सकता है। साथियों यह जितने भी लक्ष मैने गिनाये हैं। यह लक्ष सामान्य नहीं है। और इसलिए इनको हासिल करने के लिए प्रयाज भी अभुद्पुर्व होंगे और इसके तरीके भी अभुद्पुर्व होंगे। और इन्हें सबसे ज़्यादा ताकत PM गतिशिक्ती नेशनल मास्टर प्रांच से ही मिलेगी। जिस प्रकार Jam Trinity यानि जंदन, आधार, मोबाइल की शक्ति से देश में सरकारी सुविदाओं को तेजी से सही लाभार्थी तक पहुचाने में हम सफल हुए हैं। PM गतिशिक्ती इन्फा सक्टर के ख्षेतर में वैसा ही काम करने वाला है। ये पूरे देश के इन्फा सक्टर की प्लानिंग से लेकर एग्जुकिशन तक एक होलिस्टिक वीजन लेकर आ रहा है। एक बार फिर मैं सभी राजे सरकारों को इस से जुड़ने के लिए आमंत्रित करता हूँ, आग्रह भी करता हूँ। ये समय जुड़ जाने का है। आज आजी के इस 75 वे वर्स में देश के लिए कुछ कर दिखाने का है। इस कारकम से जुड़े हर व्यक्ति से मेरा यही आग्रह है। यही मेरी उमीद है। आप सभी को इस महत्रपूर कारकम्य प्रधार अली के लिए मैं आपका धन्यवाद देता हूँ। और मुझे विश्वास है कि प्रदान मंत्री ग्रति शक्ति मास्टर प्लान प्राविट पार्टी भी उसको बहुत बारिकी से देखेगी। वे भी इससे जुड़ करके अप अपनी भावी रणन दित्य ताय कर सकती हैं विकास के नए आयाम को छूँ सकती हैं मेरी आप सब को बहुत बहुत शुबकामना हैं देश वास्यों को आज नवरात्री के पावन पर पर शक्ति के इस उपासना के सभाएं शक्ति इस्टे की भगिरत कार्य के लिए अनेक अने शुबकामना हो देते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूं बहुत-बहुत धन्यवाद शुबकामना हैं कोटी कोटी जन की आशा और विश्वास माननी प्रधान मंद्री जी का हम रिदैसी धन्यवाद करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद माननी प्रधान मंद्री जी आज की इस सौगात के लिए National Master Plan गति शक्ति एक ऐसे परिद विकास की शुरुवात है एक ऐसे नए युग को आवाज है जिसकी गूँज निश्चित ही भविश्चित गूँजेगी आपका कोटी शह आभार माननी प्रधान मंद्री जी इस सौगात इस शुरुवात के लिए इस एतिहासिक शुरुवात के लिए आपके शुरुदे से हम सब हम देशवासी हम भारतिय आभारी हैं सभी गण माननी सम माननी माननी मंद्री गण का भी हम शुरुदे से धन्यवात करते हैं उनकी उपस्थिती के लिए माननी प्रधान मंद्री जी आप पधार रहे हैं और प्रस्थान करेंगे, आप सभी से निवेदन हैं, कृपया आपने ही स्थान पर रहें माननी प्रधान मंत्री जी अब प्रस्थान कर रही है तो काफी महत्वपूर कारिकरम प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी का दिल्ली के प्रगती मैदान पे वहाँ पर प्रधान मंतरी ने जो नव निर्मित प्रगती मैदान है जिसमें से उसका काफी